अगर हम लोग बात करें कि प्रिजन कॉण्टी टेंस के बारे में तो हम लोग ने प्रेवेस व्यास हो में पढ़े लिया है यह कमुण चीजा है पढ़ा है कि रहा है रही है रहे है बट थोड़ा अडवांस में देखता है देखना है हम लोगों कि यह रहा है रही है यह तो हम लोग ने रटाफिकेशन बहुत पहले से याद कर रखा है और हमारा अब थोड़ा अलग से सीखना हमें कि जैसे कोई कॉई कॉम्टेशन इजाम में हमारा आ जाता है तो कुछन तो हम लोगों वहां पर रहे हैं ये हिंदी में नहीं ना प्ता है कि कोई स्टोडी में रहा जाते हैं इसमें एक्ट सन्टे साथ इसन जो डिका शाथे हैं आज भी डिसस्स करनें वाले डाइस सो आयं आ या Lite कि जैसे कुछ संते्टस आता है 열厚 कि राम सोय मगड़ कि राम सोया है वैस हम लोगों अगर इस संटेस के लिए बारें बात करें तो देखिए पहले ची तो प्रजेंट कॉर्टी इंवेस्टेंस का जो हम लोगों पढ़ा है रहा है रहीं रहें यह तो आता ही है प्लस उसके साथ जैसे कोई यहां पे जो वर्व होता है वो कंटीनु प्लस है कि इन केट्ल हूं शेंचा मतलब यह कार को कंटीनु जारी रखने को बताता है कि हमारा कोई क्या है कके अगि वहीं सिर्कांट कुछम मतलब कर द regression क div रहे हैं यह चीफ्ट हम लोगों को पड़ रखा है रखा भी है कि रहा है रही है अगर हिंदी वाक्व में आते हैं तो हम लोग क्या कर लाते हैं यह प्रिजेंट कॉंट्टिंट इसका है लेकिन इसमें एक और चीज़ होता है कि अगर प्लस एक्षण एक्षण वर्क कैसे होता है एक्षण वर्क कैसे होता है एक्षण वर्क मतलब कहते हैं कि वह सो रहा है वह सो रहा है सीता सो रही है आपका भाई जो है टेंपो इस्टेंट पर खड़ा है मैंने वाइट कलर की सट पहन रखी है मैंने सूज पहन रखे हैं जो है इस तरह के जो स रही होता है ऐसे जो हमारा कार्य जाली रख है लेकिन एक्स में होता है हमारा यह क्या है हमारा वर वर्क कैसा स्टार्ट है इसको बोलते हैं एक्षन क्या बोलते हैं एक्षन का मतलब यह होता है कि वर्क इस गूइंग ओन वर्क इस गूइंग ओन अगर बात करें कि यहां पर हमारा काम क्या हो राता है चला होता है लेकिन भूए की हैं तो टाकिंग के हिसाप्ते आएस्से कोई जांपल यह लेरा कि अस गाले सित्या सो ही है सित्या स्ट ऐइन भाई अभम हिनीन रही सो रही है सो रही तो हमारा था का मूार कि यहारू रखा है आप देख़िए इसको ज़ग़ोगा दूसरे से न समोल है यहां पे जब कार को जारी रखने का कोई प्रूफ देता है कि the work is running यहां पे देखे एक्शन वर्ब में क्या सिखाया मैंने बोला कि work is going at the time of taking हमारा time की साथ हमारा क्या हो रहा है कि यह सो रही है मतलब यह सो रही तो यहां पर भी वह सेम ऐसी बनाया जागा सीता सीता is sleeping right देखे मैंने चीज और बताया था कि अगर यह नहीं आते वहां पे एक्शन वर्बात है जिस एक्शन कहाजे कि मैंने शर्ट पहन रखी है आपका भाई टेंपो स्टेंड पर खड़ा है यूर बदर इज स्टेंडिंग अंगर श्टेंड की संटेस आते जहां पे एक्शन स होते हैं अक्शन संटेंग कि मतलबा अक्शन वर्बस आती है वहां पे एक्शन संटेंग क्या जिसमें जो वर्ब कि going on at the time of taking वहां पे टाइम कर जो बताते हैं कि यह कपसे सो रहा है आप आप जाहिए देखिए अरे आप यहां है आपका भाई वहां पे खड़ा हुआ है ओ वो तो होता ही है लेकिन यह संटेस आते हैं जिनको हमको उसकी जो क्या पताना चाहिए वर किस गॉइंग ऑन एड़ टाइम आप टेकिंग हमको पता होने चीज़ में क्या हो रहा है क्या नहीं तब इस संटेस बना जाते हैं वह ज्यादा इंपर्टेंट होते हैं यही लोगों ने पडि रखा है कि जो सब्सक्रांब का इस होती है वर में तो बोलते है दूसरा जो आता है सब्सक्राइब प्लस इस आयम आ रहाता है प्लस गोईंग ऑन गोईंग ऑन के साथ जो हमारी फॉर्म आती वह आती फॉर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट इसका गाईच इतना ध्हां देना अब इन दोनों को जो है हमारा यह तो हम लोग उन्हें पड़ी रखता है कि अगर वर में जो है आएंजी आती है तो हमारा कांटीनुस हो जाता है और रहाय रही यह तब भी कांटीनुस हो जाता है लेकिन जैसे लिखा ह लिखा है कि मैं साधिक मेरा भाई या मेरी बहें जो है या मेरा दोस्त whatever you can take example मेरा दोस्त जो है साधिक करने जा रहा है My brother is going on to get the marriage My brother is going on मतलब कि यह future को सो करता है कार तो जो है future के लिए सो कर रहा है क्योंकि अभी किया नहीं है यह करने जा रहा है यह future को तो बताता है लेकिन जो sentence होता क्या है Action क्या हो रहा है कि यह काम करने जा रहा है था continuous है हमारा work तो वहाँ पे continuous उमैंने बताय था work is going on at the time taking तो वहाँ पे जो उसकी सायता समा जो कार्द होगा वो क्या होगा प्रेजेंटिटिप कॉंटिनियूस में जाएगा तो हम जैसे कोई जांपल लेगी जी आप जांपल लिखा हुआ है दो जांपल मैं लिखता हूँ जला ध्यान देना वह नदी किनारे बैठा है आप देखिए वह नदी किनारे बैठा है यह संटे जला ध्यान देना गाईस वह नदी किनारे बैठा है आप आपने देखा हूँ नदी किनारे बैठा है देखे भाई यहाँ पे कार जारी है तो वह न अदिकिनार बैठा है भई बैठा तबीत आप ज़ी अभी भी बैठा हुगा अरे आप यहां है आप देखें आपका भई नितिकिनार बैठा हुगा है तो कार यहां पे क्या है, जारी है तो यहां पर भी सेम होगा, क्यों होगा He is sitting He is sitting Bank of the Bank of the river इस वह बात करूं कि दूसरा संटेंस जर ध्यान देना इसमें एक संटेंस यह आते हैं इस टाइब के संटेंस आते हैं इसे दूसरा को लिखा हुआ है यह फ़र अच्छा है वहक में देख रहा है वहक में देख रहा है देखे गाइस मैं इंग्लिस को इंग्लिस तरीके से पढ़ाने की कोशिज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आप इंग्लिस पढ़े हैं हिंदी नहीं पढ़े हैं तो इंग्लिस के संटेंस जो होते हैं वह डिफि पढ़ा ही आती है लेकिन अधर स्टेट में जो नहीं होती है अगर जो हमारे वीडियो देख रहे हैं अधर स्टेट के बंदे तो उनके लिए भी आऊ है हमारे वीडियो बहुत बेनिफीसियल है कि वहां पर कैसे जो है आप बीट करना है और कैसे आपको हिंदी से भी इंगलि हमारा आगया वहां तुम्हें देख रहा है जरा देखेगा है एंड है कि इस वाचिंग यू डॉटिशी एचाइजिव वाचिंग यू दो पॉइंट आ गया वहां पर एजाम पर क्या होता है यह दो एर्र इस्टाप की दे दी जाती है इसमें बताना है कि कौन सा लगा होत लगा है कि क्या इसमें सभी है क्या नहीं का पर स्विंग लगता है यह आपको बताना है जाद देखते हैं लोग पहले तो देखिए, कुछ ऐसी action verbs होती है, जहां पर उनमें अगर ing लग जाता है, तो उनका अर्थ बदल जाता है, जैसे देखेगा, अगर c की बात करें, तो common c का मतलब तो होता है देखना, लेकिन अगर इसमें ing लग गया, तो हमारा ये बन जाता है, मिलना, ये ऐसे तो गल देखना है, वाचिंग वहाँ पर लगता है, जैसे कोई ची टेली वेजन आप देखते हैं, तो वहाँ पर होना चीए कुछ से मोटिवेट हो, और कुछ हमको प्रेडित करते हो, या कुछ हमको इंट्रेस्ट मिलता हो, something we are getting from this set, then you can use of the watching, what's your watch words on that sentence, right, but there is, I'm looking this, he is seeing you, there is wrong words because if you are using the ing verbs in any sentence, then it will be convert, it will be change of meaning, like seeing, saying means that होता मिलना, but if you talk about the see, see means होता देखना, so this is wrong, it will be correct, right, यहां पे seeing नहीं होगा, क्युकि सीविंग का मिलना, जैसे इसके लिए दूसरा sentence न बना सकते हैं, मैं आपको साम को मिलना हो, तो क्यो हो ज़गा, I'm seeing you, at night, I'm seeing you at night, right, जैसे यहां पे कोई जांपन हमने दिया, मैं आपको साम को मिलना हो, I'm seeing you at night, मैं आपको सुबह मिलना हो, I'm seeing you at morning, मैं आपको दोपार में मिलना हो, I'm seeing you, I'm seeing you at noon, So that's, मैंने अभी बताया, ऐसी कुछ words होती, जहां पे ing लगाने से उसका अर्थ चेंज हो जाता है, तो यहां पे यह आप लगा सकते हैं, मैं आपको देख रहा हूं, अब देखना क्यों होता है, you can take a jump, अगर देखना यहां पे क्यों आपको देख रहा हूं, जैसे का जाए आप उसको देख रहे हैं, ध्यान से देखना किसी को अबजर करना, I mean simply आपको अबजर्वरेशन, अगर कहीं पर अबजर्व मिस ध्यान से आप अबजर्व करते हो, अबजर्व आप ध्यान से किसी चीज को अबजर्व करते हैं, ध्यान दे रहे हैं, तो वहां पे जो होता ह watch लगाते हैं, क्या लगाते हैं, watch लगाते हैं, observe करना किसी चीज़ को, get करना है, if you are getting something from this side, then you have to use your watching, right, you can take example, after your door, somebody is sitting, like you take example, अपने घर के बारे क्या होता है, इसलिए उसको ऑपजर करता है, जो कोई जा रहा है तो भाई उसको देखता है, ध्यान से, इसलिए जो है watch man बनाया गया, watch word इसलिए बनाया गया, कि कोई वस्तु है, कोई बंदा है, जो आपके घर की रखवाली करता है, उसको ऑपजर करता है कौन आता है कौन जारा है इसलिए उसको क्या बोला गाया वो जो बोला है वाच मैन बोला है राइट तो यहां पर ज़ना वाचिंग हो जाएगा पर दैस सवरॉंग यह संट्स नहीं होगा आप को में दोफर्स या सुबा मिलना हो सिंग मी सोता मिलना गाइस देखी अ निक्स् आक्षिन वाप के बारे में आप लोग पढ़े रहे हैं वो सिंपल आप लोग जो पढ़ते थे वो तो आता है यह यह ज्यादा आते हैं दूसरा ऐसे संटेस के लिखा हुआ है देखिए ऐसे लिखा हुआ है मेरा दोस्त मेरा दोस्त दिन प्रति दिन मोटा होता जा रहा है यहाँ पर इस संटेस को कैसे बनाते हैं जरा यह ध्यान देना पहले तो आता है इस संटेस को बनानों पर सब्जेक्ट आ जाता है प्लस इस एम आ रा जाता है प्लस अब देखिए इन में क्या लगता है पहले तो get आजाती है get plus verb में verb की fourth form आती है यहाँ पर plus object आजाता है क्या जाता है object ज्यान देना ऐसे sentence में जो आता है उसमें get लगता है get में verb की fourth form मतलब ing form लग जाती है ing form plus object plus etc बनाए जाते हैं जैसके जब मेरा दोस्त दिर प्रति दिन मोटा होता जा रहा है तो क्या बनेगा my friend और इनमें जो हमेंसा use होती है वो comparative degree होती है कौँसी comparative अरे हम लोगों पता है कि degree हमारी तीन होती है positive, comparative and superlative तो उसमें जो हमारी comparative degree use होती है action ऐसे action sentence में जो use करते हैं वो हम लोग use करते है comparative degree का जैसे बढ़ चलके किसी sentence को बोला जा रहा है और दो बढ़ों का प्रयों किया जा रहा है दिन प्रति दिन तो क्या लगा होगे जैसे कि my friend friend is get क्या हो जागा? getting क्या हो जागा? getting अब देखिए अब यहाँ पे है क्या? मोटा तो क्या हो जागा? fight होता है तो क्या हो जागा? getting fatter क्या हो जागा? getting fatter दिन प्रति दिन क्या हो जागा? day by day मैंने बताया जहां देना my friend is getting fatter day by day मेरा दोस्त जो है दिन प्रति दिन मोटा होता जा रहा है तो मैंना ऐसे sentence तुमें बता आया कि यहाँ पे जो degree होती इस यहाँ प्लस get प्लस work की fourth form प्लस comparative degree का यूज़ करते हैं किसका comparative degree का देखिए ऐसे sentence जो होते comparative degree का यूज़ करते हैं यह आपको पता होना चाहिए आगे एक sentence all लेते हैं देखेगा जैसे लिखा हुआ है गाइस धन देना दूसरा संटे लिखा हुआ है हम लोग जैसे बोलते हैं मैं आपको सुनगा हूँ मैं आपको सुनगा हूँ पहला तो यूप ऐसे लिखा होता I am hearing you दूसरा I hear you दो sentence आपको दे दिये जाते गाइस तो इसमें आपको चूज करना काउसा सही है काउसा इसमें यूज होगा काइस ज़रा याद एक चीदिया तक नाम कभी भी मैंने बोला था 40 ऐसे जो है वर्प्स होती है जिनमें आइज जी लगाने पर बूस की जो मतलब होता है वो चेंज हो जाता है यहाँ पर भी ऐसा सेम हुआ है अगर पहले तो देखे ये रॉम हो गया ये देखे ये sentence सही है क्यों देखेगा मैं आपको बताता हूँ hearing सब्दम यह ऐसी वर्पर hear means तो होता है सुनना यह करक्त है लेकिन अगर hearing word आ जाता है तब क्या हो जाता है इसका मतलब हो जाता है सुनवाई hearing means हो जाता है सुनवाई करना जज कल जो है आपके case की सुनवाई करेगा यह करने वाला है the judge is hearing about to the judge is about to hearing your case यहाँ पे लगेगा जहाँ पे सुनवाई की जारी किसी case के बारे में वहाँ पे आप hearing यूज करेंगे लेकिन मैं आपको सुना हूँ तो I hear you यह सही है लेकिन guys कुछ लोग कहते हैं यहाँ पे रहा है तो इसका भी मर्द जो है मतलब वही होता है जो वर्ब continuous में आप समझ रहे हैं अथाल मैं सुनता हूँ मैं आपको सुनता हूँ मैं आको सुन रहा हूँ इन दोनों का मतलब ही होता I hear you don't mind guys इन दोनों का मतलब यह होता है अथाल hearing verb तो यह पूरा का पूरा मतलब ही चेंज कर देती है तो कोवन चीज है अगर इसका मेनिंग ही अगर देखिए मैं आपको सुनवाई कर रहा हूं यह क्या होती है और मैंने बताय था ऐसे संटेसओ में जो हता है और मैंने बताय था ऐसे संटेसमें जो हता है वर में आएंजीन नहीं लगती है, simple sentence बना दिये जाते हैं, और तुस्सेम निकलाते हैं, आगे दिखें, एक sentence और, यह बात आ रही है, आप लोगों समझें, simple तो आप लोगों ने पढ़ाई होगा, कि मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं कानपूर जा रहा हूँ, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं रो रहा हूँ, मैं सो रहा हूँ, मैं do you so, the student is operating computer, English well, he is speaking English, he is teaching, these are the the sentence we are, which are relative to present quantity investments. I have told you before, sometime number of action verbs, actual sentence which is which come in present quantity university that you have to make, you have to solve all the problems in other competition exams like आपको ध्यान देना है कैसे आता है कैसे आपको यूज करना है इन संटेशों को ऐसे सॉल्व किया जाता है और यह जो है यह पेपर में पूछे जाते है इस टाप के संटेश जाते है एक और मैं बता देना लिखाए व बैथे हो दूसरा इसे लिखाया है तुम बैठे हो तुम कि यह तो मैं यह यह वह पर शोया है मैं दुबादा रिपीट कर रहा हो जल्फार लास्टन जल्फेर ध्यान दिशन गाइस तुम बैठे हो यहांपर भी की यह मैंने बोला कि वहां पर आक्स अध्यान रखने का जो continuous of work this is going to be then you have to use of this मैंने बोला था कि अगर किसी वाक्ट में जो है कार को जारी रखने को बता रहा है तो वहाँ पर भी जो है जरूरी नहीं रहा है रही आता हो लेकिन वो कार को जो है continuous action गोर action निस चला है कार then if you find the action in any sentence then you have to use of ing and also you have to use of is mr with them and is always used to singular number I am always used to i and also r will be used in plural numbers like we use there right तुम बैठे हो कार यहाँ पर क्या है बैठे है तो क्या हो जागा you are sitting वह सोया है क्या हो जागा he is sleeping guys he is sleeping मैंने क्या बोला पर सोरा उसका काम क्या है जारी है वह कार को जारी है बाई मैंने बोला था जब कभी भी किसी भी वाक्य में कार जारी रखने को बताता है action हो रहा है उसमें तो वहाँ पर जो यूज करते हैं वह present इसे हम लोगों को पढ़ना आया है आगे गाइस समझ में ओके तो गाइस नेक्स क्लास में फिर मैं डिस्ट करने वाला हूं इसके आगे जो है यह हमारा जो प्रज़न इसमें अफर्मेटू नॉट लगा लिजी हमने गेटू बन जाएगा इस लेपेंगे इंटर गेटू भी बन जाएगा तो इनको ध्यान से पढ़ेगा जाएगा जो नोट्स बनाईएगा जो नाईए आप कमेंट करके पूछिए और अगर आपको गईस हमारा वीडियो पसं कमेंट करके बताईए कहसा लगा और डोंट फगेट तो प्रेस बेल आइकन ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो सुझेगा